मित्रों, स्वागत करता हूं आपका हमारे JIIB and CAIIB Made Simple के चैनल में। दोस्तों, ये हमारा लाइव सेशन सेकंड है। इससे पहले दोस्तों मैंने आपको लाइव सेशन वन दिया था और वो उसमें हम लोगों ने MCQ UNIT 1 का MCQs किया था, जो कि बेसिक्स ऑफ मैनेजमेंट में बेस्ड था। आज के इस वीडियो सेशन से दोस्तों हम लोग UNIT 2 के MCQs को देखेंगे। सारे मेरा तरीका वही है एक्सप्लेनेशन का, मैं आपको हर एक ऑप्शन को समझाऊंगा। एक MCQ क्वेश्चन से चार, तीन या चार क्वेश्चन जो बन सकते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा। और निश्चित रूप से दोस्तों इसमें आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे MCQ को सॉल्व करने में इस पार्टिकुलर वीडियो को देखने के बाद। तो अंतिम तक बने रहिए दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग इस वीडियो लेसन को। ये लिंक में दोस्तों डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में हमारा, अ, JIIB and CAIIB Made Simple का ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा, जरूर से डाउनलोड कर लें। फ्री ऐप है, इसमें डेली क्विजेस कंडक्ट की जा रही है जो कि बिल्कुल फ्री है आपके लिए। तो ज़रूर उस क्विजेस को अटेम्प्ट कीजिए, अपने प्रिपरेशन लेवल को गेज कीजिए, आप कहाँ प्रिपेयर कर रहे हैं, कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, उस, उस पार्टिकुलर डेली क्विज का आप हेल्प लीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि the term that most accurately captures planning is, यानी planning को सबसे एक्यूरेटली कैप्चर्स कौन सा टर्म करता है। दोस्तों मैं आपको एक एक ऑप्शन समझाता हूँ। सबसे पहला ऑप्शन कर रहा है an all encompassing procedure in which the planning, execution and monitoring of the plan are included. देखिए ये एक्यूरेट डेफिनेशन नहीं है planning का, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर planning के अंदर इट डज नॉट, क्योंकि इस डेफिनेशन में कहीं गोल की चर्चा नहीं हुई है, राइट। और आपको पता है दोस्तों planning जो है, planning is not just your you have done a plan and executed. Planning के अंदर आप प्लान को मॉनिटर भी करना होता है, you need to monitor the plan also, ताकि आप ये श्योर कर सकें कि आपका जो प्लान है वो ऑन ट्रैक है और उसमें यदि कुछ एडजस्टमेंट करना हो तो वो आप कर सकेंगे। तो ये डेफिनेशन गलत है। फिर दोस्तों आप डेफिनेशन नंबर टू को देखें, coming up with ideas for how the goal of organisation can be accomplished. तो दोस्तों ये जो डेफिनेशन है ये क्लोजर है, ठीक है, this is the closer definition to the planning, but ये क्वाइट एक्यूरेट नहीं है, this is not a quite accurate. Okay, so this is still not quite accurate. So planning के अंदर दोस्तों आप आइडियाज़, यहाँ पे कीवर्ड क्या है, आइडियाज़, तो आइडियाज़ के साथ तो आप आते हैं, लेकिन planning में आइडियाज़ के अलावा भी बहुत कुछ होता है दोस्तों। तो इसके अंदर आप जो है बेस्ट स्ट्रेटजी को डिटरमाइन करते हैं, you determine the best strategy, right. तो उस गुण सभी गोल को अचीव करने के लिए बेस्ट स्ट्रेटजी क्या है वो डिसाइड करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी भी क्या है हमारा गलत है। तो आपने देखा ऑप्शन ए गलत है, ऑप्शन बी गलत है। ऑप्शन सी में कह रहा है कि determining the goals of the organisation as well as the strategy to achieve those goal. दोस्तों ये जो ऑप्शन है सबसे ज़्यादा एक्यूरेट है, this is the most accurate definition. क्यों दोस्तों? क्योंकि इसके अंदर दो चीज़ है, एक तो गोल्स है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है गोल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरा चीज़ है दोस्तों स्ट्रेटजीज। यहाँ पे मैंने बताया कि पहले में गोल नहीं था, दूसरे में स्ट्रेटजी नहीं था, यहाँ पे गोल भी है स्ट्रेटजी भी है, राइट। तो कैसे क्या गोल है ऑर्गेनाइजेशन का, क्या स्ट्रेटजीज है उसको अचीव करने के लिए। So option number C is the most accurate. Option D को भी देख लेते हैं। ऑप्शन डी में कह रहा है कि the primary focus of the work that is done by planner and planning department. देखिए ये सबसे कम एक्यूरेट है क्योंकि इसके अंदर Planning का सारा एस्पेक्ट इंक्लूडेड ही नहीं है। Planning का मतलब ये नहीं होता है कि आप प्लानर का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है और planning डिपार्टमेंट का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसका मतलब ये होता है कि आप इसका मतलब ये भी होता है कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं। It also means responsibility of everyone in the organization. खाली प्लानर और planning डिपार्टमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी लोग हैं सभी का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये planning होता है। तो डी तो ऐसे भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। ये option C is the correct definition, it shows the goals also, it shows the strategies also, so D is the correct answer. तो इस प्रकार से आपको ऑप्शन को एलिमिनेट करना है। चलिए इस चीज़ों को समझ रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। कोई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर टू में पूछा जा रहा है कि पहला चीज़ जो आप करेंगे जब आप किसी चीज़ को प्लान करते हैं वो क्या करेंगे। ऑप्शन ए है कि गोल सेट करेंगे खुद के लिए। दोस्तों देखिए ये जो पहला चीज़ है, आप ये करते हैं कि गोल सेट करते हैं, क्योंकि दोस्तों जब आप planning स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको क्लियर डायरेक्शन होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए दोस्तों? You should have clear direction. आपके पास क्लियर डायरेक्शन होनी चाहिए, आपके पास पर्पज होनी चाहिए, right. These are the very important thing. So तो बिना किसी गोल का आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप क्या अचीव करना चाह रहे हैं और आप अपने प्लान को डेवलप नहीं कर पाएंगे, राइट। तो पहला तो सही है, इवेल्युएट योरसेल्फ। देखिए गोल सेटिंग के बाद आपने गोल सेट कर लिया, गोल सेटिंग के बाद इवैल्यूएशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि जैसे आपको पता है कि आप क्या अचीव करना चाह रहे हैं तो आप, आप कंसिडर कर सकते हैं डिफरेंट वे टू अचीव, क्या क्या अलग अलग तरीका है, राइट, उसको अचीव करने का। आपको पता है कि हाँ मुझे ये अचीव करना है, आपने गोल सेट कर लिया, तो फिर आप क्या देखेंगे कि कौन कौन सा अलग अलग तरीका है उसको अचीव करने के लिए। तो इसके अंदर आप इवेल्युएट करते हैं। आप क्या करते हैं दोस्तों, इसके अंदर आप इवेल्युएट करते हैं। क्या इवेल्युएट करते हैं? प्रॉस को आप इवेल्युएट करते हैं, कॉन्स को, प्रत्येक अल्टरनेटिव का, और फिर उससे चूज करते हैं जो सबसे ज़्यादा चांस है सक्सेसफुल होने का, ठीक है। तीसरा ऑप्शन कर रहा है finding out your strength and weakness. तो देखिए इसमें क्या कर रहा है कि आपने ये, अच्छा ये बताइए स्ट्रेंथ और वीकनेस कब आप चे-, चेक करेंगे? जब आपने अपने इवेल्युएट कर लिया अपने स्ट्रेंथ को, अपने अल्टरनेटिव को, आपके पास कितना अल्टरनेटिव है, राइट, आपके पास कितना अल्टरनेटिव है, आपने उसे इवेल्युएट किया, तभी जाके ना आप स्ट्रेंथ और वीकनेस चेक करेंगे। तो जब आपको पता है कि आपके पास ये सभी ऑप्शंस हैं, you know this, these are the options available with you, so you can start to think about your own strength and weakness. इसे आप पता कर सकेंगे कि कौन सा अल्टरनेटिव सबसे ज़्यादा सूटेड है आपके लिए, which alternative is most suited for you, ठीक है। और लास्ट में कह रहा है examination of result from the past. तो ये भी आप तभी करेंगे जब आप गोल सेट कर लेते हैं, राइट, गोल सेटिंग के बाद, और प्लस आपने अल्टरनेटिव को इवेल्युएट कर लिया है, आपने क्या कर लिया, अल्टरनेटिव को इवेल्युएट कर लिया है, तभी आप ये भी करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसे आपके पास प्लान है, हाँ, और, और आप जो है उसके बारे में सोचते हैं कि कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पे, इसके अंदर आप अपने प्रीवियस प्लान को एग्जामिन करते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि पहला काम आप क्या करेंगे। तो पहला काम यही होता है कि आप अपने लिए गोल सेट करते हैं, राइट। इवेल्युएट, अल्टरनेटिव इवेल्युएट करना, स्ट्रेंथ वीकनेस देखना, रिजल्ट का एग्जामिनेशन करना, these are the secondary step. The first step is to set a goal for yourself.
Class में है जिसमें आप सभी प्रकार के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर पाएँ, वो भी क्विज के फॉर्मेट में, ऑनलाइन टेस्ट के फॉर्मेट में। तो दोस्तों आपके लिए मैं लेकर आया हूँ एक्सटेंसिव मॉक टेस्ट प्लान। ये मॉक टेस्ट प्लान सभी सब्जेक्ट्स, CAIIB सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है। इसमें दोस्तों आपको क्या-क्या मिलता है मैं आपको थोड़ा सा विस्तृत थोड़ा सा जानकारी दे, दे देता हूँ। सबसे पहले आपको इसके अंदर डेली क्विजेज मिलते हैं, weekly unit wise mock test मिलते हैं, monthly module wise mock test मिलते हैं, फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलता है। यानी दोस्तों 200 से ज़्यादा क्विजेज का सेट है। डेली क्विज यानी प्रत्येक दिन आपको 2 क्विज मिलेगा, प्रत्येक क्विज में 15 क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होगा, 20 मिनट आपको समय दिया जाएगा। वो टॉपिक मैं आपको डेली बता दूंगा कि इस टॉपिक आपको पढ़ना है और आपको टेस्ट देना है। Weekly unit wise mock test 50 question का सेट होता है जो कि वीकली कंडक्ट होता है। इसके अंदर दोस्तों आपको, आ, जो, जो सप्ताह में आपने टॉपिक कवर किया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं। इसके अंदर केस स्टडी भी इंक्लूडेड है। प्रत्येक क्वेश्चन का प्रॉपर सॉल्यूशन मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशन भी साथ मिलेगा। Monthly wise module mock, module wise mock test में जैसे मॉड्यूल कंप्लीट होता है तो हम एक मॉक टेस्ट लेते हैं जिसमें 100 क्वेश्चन होते हैं, और फुल लेंथ मॉक टेस्ट में जैसे हमारा पूरा सिलेबस कंप्लीट होता है तो हम लोग 4 फुल लेंथ मॉक टेस्ट लेंगे।
आइए क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें पूछा जा रहा है कि planning का कौन सा एस्पेक्ट है जो कि इस फैक्ट से कनेक्टेड है कि planner typically have high level of intelligence because they keep talking about their ability to evaluate their surrounding, forecast the future and evaluate all of these factors in relation to a variety of other option in order to use the most suitable one. देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले पहला ऑप्शन देखते हैं, the act of planning is intellectual intellectual workout. देखिए बेसिकली planning का जो ये एस्पेक्ट है जो कि सबसे ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड है इंटेलिजेंस से। एक planning का एक एस्पेक्ट है दोस्तों जो कि किससे रिलेटेड है, इंटेलिजेंस से। ओके, सो, um, बेसिकली planning के अंदर क्या होता है कि आप क्रिटिकल थिंकिंग की रिक्वायरमेंट होती है, critical thinking. So you should be able to think critically. उसके बाद दोस्तों आप क्रिटिकल थिंकिंग तो है ही, आप इवेल्युएट कर सकें, आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप इवेल्युएट कर सकें और फाइनली आप डिसीजन ले सकें, राइट। सो ये सभी स्किल्स होते हैं जो कि इंटेलिजेंस के साथ एसोसिएटेड होती हैं, राइट। चलिए आगे ऑप्शन नंबर बी को देखते हैं। ऑप्शन बी को ज़रा समझते हैं। इसमें कह रहा है कि planning involve looking into the future. देखिए फ्यूचर देखना ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है planning का, लेकिन ये क्लोजली रिलेटेड नहीं है इंटेलिजेंस से। देखो क्वेश्चन में आपको इंटेलिजेंस से रिलेटेड कहा जा रहा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए कि which aspect of planning require typically high level of intelligence. तो ऑब्वियस सी बात है फ्यूचर के बारे में सोचना एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, लेकिन क्लोजली रिलेटेड नहीं है इंटेलिजेंस से। कोई भी फ्यूचर देख सकता है, लेकिन इंटेलिजेंस लगता है उसको सही तरीके से कराने के लिए, राइट। तो फ्यूचर तो कोई भी देख सकता है, लेकिन इंटेलिजेंस कब रिक्वायरमेंट होती है, जब उसको आप सही तरीके से करवाएंगे।
तो दोस्तों प्लानर को वो जो है फ्यूचर के बारे में सोच पाए रियलिस्टिक वे में और वो कंसीडर करे सारे पॉसिबल आउटकम्स को। जरा ऑप्शन सी को देखते हैं, the most important part of management is the planning process. तो ये भी दोस्तों यहाँ पे हम लोग planning के इंपॉर्टेंस को समझ रहे हैं, लेकिन ये इंटेलिजेंस के बारे में कुछ कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। It doesn't say anything about the intelligence, but the question is which have the which of the which aspect of planning has require a high level of intelligence. This is also wrong. Option D को देखते हैं, making choice is an integral part of planning. दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है planning का, लेकिन ये इंटेलिजेंस से क्लोजली रिलेटेड नहीं है, ठीक है, क्योंकि बेसिकली इंटेलिजेंस में आप क्रिटिकल थिंकिंग होनी चाहिए, आप इन्फॉर्मेशन को इवेल्युएट कर पाएँ। तो कोई भी चॉइस बना सकता है, यहाँ पे चॉइसेस है ना, कोई भी चॉइस बना सकता है, ठीक है, लेकिन इंटेलिजेंस लगता है गुड चॉइस को बनाने में। तो कहने का मतलब कि इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि एक्ट ऑफ planning जो है एक इंटेलेक्चुअल वर्कआउट है, क्योंकि इसमें दोस्तों आपको क्रिटिकल थिंकिंग का यूज करना होगा, आपको दोस्तों डिसीजन मेकिंग स्किल का यूज करना पड़ेगा planning के, planning के दौरान। So you need to have critical thinking approach. So that that's why it is say the act of planning is an intellectual approach, right, intellectual workout. So it requires critical thinking and also it requires, uh, uh, decision making skill. Okay, so this is, uh, that's why आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, let's come to the next part. Next question में आपसे पूछा जा रहा है कि जो planning process है वो किस चीज़ का फाउंडेशन रखता है। देखिए कंट्रोलिंग क्या होता है, कंट्रोलिंग एक प्रोसेस होता है ये इंश्योर करना कि ऑर्गेनाइजेशन ऑन ट्रैक है, जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है वो ऑन ट्रैक है अपने गोल्स को अचीव करने के लिए, राइट राइट। इसके अंदर आप स्टैंडर्ड सेट करते हैं, परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं और करेक्टिव एक्शन लेते हैं जब भी ज़रूरी होती है। तो, तो दोस्तों ये जो planning process है ना, this planning process set the foundation for controlling, right. ये planning जो है वो कंट्रोलिंग के लिए फाउंडेशन सेट करता है, क्योंकि दोस्तों आ, planning जो है गोल्स प्रोवाइड करेगा। planning क्या प्रोवाइड करेगा? गोल्स प्रोवाइड करेगा। planning आपको स्टैंडर्ड प्रोवाइड करेगा, right. It provide the goal, it provide the standard, जो कि ऑर्गेनाइजेशन यूज करेंगे अपने परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। चलिए ऑप्शन बी को जरा देखते हैं, डायरेक्टिंग। दोस्तों डायरेक्टिंग जो है आप इसमें क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं। You motivate the employ, you you motivate the employ, उन्हें गाइड करते हैं ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है उसे अचीव कर पाएँ, राइट। तो इसके अंदर आप क्लियर एक्सपेक्टेशन सेट करते हैं, फीडबैक प्रोवाइड करते हैं, कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करते हैं। तो जो planning process है वो डायरेक्टिंग का भी फाउंडेशन रखता है, यानी आधार स्तंभ है, right. So planning set the foundation for directing also, क्योंकि planning के द्वारा आपको गोल्स मिलता है, planning के द्वारा गोल्स मिलता है, planning के द्वारा आपको ऑब्जेक्टिव मिलते हैं, राइट। तो जो कि एम्प्लॉय यूज करते हैं अपने एक्शन को गाइड करने के लिए, तो ये भी सही है। स्टाफिंग की जहाँ तक बात है, स्टाफिंग में क्या होता है कि आप एक्वायर करते हैं। What you do in staffing, you acquire, you develop, आप एक्वायर कर रहे हैं, आप डेवलप कर रहे हैं, राइट, आप मेंटेन कर रहे हैं, you are maintaining, A work force जो कि ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव कर सकता है। इसके अंदर रिक्रूटमेंट आता है, सिलेक्शन आता है, ट्रेनिंग आता है एम्प्लॉय को। तो Planning Process स्टाफिंग का भी फाउंडेशन रखता है। It also lays the foundation for staffing. और लास्ट है दोस्तों हमारा ऑर्गेनाइजिंग। तो ऑर्गेनाइजिंग दोस्तों इसमें क्या होता है कि ऑर्गेनाइजिंग में आप असाइन करते हैं टास्क को, यू असाइन द टास्क, ठीक है। आप जो है इस रिपोर्टिंग रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करते हैं। इसके अंदर एक स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है जो कि अलाउ करता है ऑर्गेनाइजेशन को अपने गोल को अचीव करने में। तो दोस्तों Planning Process जो है ऑर्गेनाइजिंग का भी फाउंडेशन रखता है। तो कहने का मतलब कि इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए कंट्रोलिंग, क्योंकि Planning Process सबसे ज़्यादा कंट्रोलिंग का आधार स्तंभ रखता है, क्योंकि इस ये गोल प्रोवाइड करेगा, स्टैंडर्ड प्रोवाइड करेगा जो कि ऑर्गेनाइजेशन यूज करेंगे अपने परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। तो correct answer is option number A. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग समझते हैं। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि when exactly during the Planning Process, यानी Planning Process के दौरान कब जो है एक एक पॉइंट को हम लोग क्लियर करते हैं। दोस्तों this is the best way to learn. आप दोस्तों हमारे ऐप का हेल्प ले सकते हैं इस प्रकार के क्वेश्चंस को यदि आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना चाहते हैं free of cost, then you can take help help of app. App का लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में अवेलेबल है। और दोस्तों जरूर हमारे लाइव सेक्शन को, लाइव सेशन को जरूर अटेंड करें। आप बेल, जो हमारा बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें दोस्तों, जैसे हमारा लाइव सेशन लाइव होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाएं। टेलीग्राम चैनल का नाम है CAIIB Made Simple। आप सिंपली टेलीग्राम पे जाएँ और इस नाम से सर्च करें CAIIB Made Simple। तो दोस्तों आप इससे जुड़ जाएँ, क्योंकि इसमें मैं डेली के डेली जो भी अपडेट्स हैं CAIIB से रिलेटेड वो मैं प्रोवाइड करता रहता हूँ। और जो भी क्वेश्चन हैं, कब क्विज आएगा, क्विज कब, कब लाइव सेशन आएगा, everything every detail you can get on this Telegram channel. चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि when exactly during the Planning Process does the most feasible plan become the one that can actually be carried out. देखिए सबसे पहला ऑप्शन है at the time of developing premises. देखिए बेसिकली ये जो प्रीमाइस को डेवलप करना होता है, दिस इज अ स्टेज, ये हमारा Planning Process का एक स्टेज है जहाँ पे आप एजम्पशंस को आइडेंटिफाई करते हैं। आप क्या करते हैं दोस्तों, आप एजम्पशंस को आइडेंटिफाई करते हैं और कंस्ट्रेंट को आइडेंटिफाई करते हैं। आप एजम्पशंस को और कंस्ट्रेंट को आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, जो कि आपके प्लान को अफेक्ट करेगा। तो ये जो प्रीमाइसेस होते हैं वो खुद प्लान नहीं होते हैं, इसीलिए दोस्तों वो प्लान को फिजिबल, अ, नहीं बनाते हैं, राइट। तो क्वेश्चन में क्या कर रहा है, what exactly during the Planning Process does the most feasible plan become. तो दोस्तों ये भी स्टेज है। अच्छा ऑप्शन बी को देखते हैं, considering the various potential course of action. देखिए ये भी Planning Process का स्टेज है, ठीक है, दिस इज आल्सो स्टेज। इस स्टेज में आप क्या करते हैं दोस्तों, इस स्टेज में आप ब्रेनस्टॉर्म करते हैं। What you do, you brainstorm. आप ब्रेनस्टॉर्म करते हैं अलग अलग तरीका अपने गोल को अचीव करने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप list, list of possible plan के साथ गुजरते हैं, लेकिन दोस्तों ये भी फिजिबल नहीं होता, this is also not feasible. तीसरा है चूजिंग बिटवीन अवेलेबल ऑप्शन। तो दोस्तों ये भी हमारा स्टेज है, this is also a stage of Planning Process, जहाँ पे आप सबसे मोस्ट फिजिबल प्लान को सेलेक्ट करते हैं। आपके पास जो सबसे ज़्यादा फिजिबल प्लान है उसको आप क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि आपने जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होने का चांस है उसे सेलेक्ट किया। ऑप्शन डी को कहा गया है एस्टेब्लिशिंग ऑब्जेक्टिव। सो ये भी एक स्टेज है Planning Process का, लेकिन जहाँ पे अपने गोल को डिफाइन करते हैं, right, where you define your goal.
यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, गोल को डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये स्टेज वो स्टेज नहीं है जहाँ पे आप प्लान को चूज कर रहे हैं, तो ये भी प्लान को फिजिबल नहीं बनाता है। दोस्तों इस सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या है बता सकते हैं आप? Now you can tell the correct answer to this question, that is nothing but option number C, that choosing between available option. तो जो सबसे ज़्यादा फिजिबल प्लान वो होता है जो कि इसको आप कैरी कर सकते हैं जब आपके पास बहुत सारे लिस्ट हो पॉसिबल प्लान्स का। So option number C is correct, right? Please please remember. चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं एक एक चीज़ आपको एग्जांपल के थ्रू समझा रहा हूँ। This is the best way to learn. Okay, you need not stress on remembering anything, you just go through the point that I am discussing and on the basis of this discussion only you can answer the question which will ask in your examination. Now let's see our next question. आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, name one of the basic concept for smoothly running an organisation. यानी दोस्तों किसी ऑर्गेनाइजेशन को यदि स्मूथ रन करना है तो बेसिक कंसेप्ट क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन आप देख सकते हैं। आइए एक एक ऑप्शन को डिस्कस करते हैं। दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन है management. So management, you know management is a process of planning. Management में क्या होता है? मैनेजमेंट में PLANNING होगा, ऑर्गेनाइजिंग होगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों मैनेजमेंट के अंदर आपका it it also includes directing, controlling organisation resource to achieve the goal. ये एक ब्रॉड कंसेप्ट है, you know this management is a very broad concept. So this management is a broad concept. और दोस्तों दूसरा ऑप्शन है PLANNING. You know planning, planning एक प्रोसेस है कि आपने गोल सेट किया, ठीक है, आपने ऑब्जेक्टिव सेट किया ऑर्गेनाइजेशन के लिए और फिर एक प्लान को डेवलप करते हैं तो उसको गो अचीव करने के लिए। You know what is coordination? So this coordination is a process of ensuring that the different parts of the organisation work together. मतलब ये इंश्योर किया जाता है कि जो अलग अलग पार्ट है ऑर्गेनाइजेशन के वो एक साथ काम करें, राइट। ये होता है कोऑर्डिनेटिंग। तो फ्रेंड्स आपसे क्वेश्चन में कहेगा बेसिक कंसेप्ट क्या है, तो जो मोस्ट बेसिक कंसेप्ट है स्मूथली रनिंग ऑर्गेनाइजेशन वो है मैनेजमेंट। वो क्या है दोस्तों? मैनेजमेंट, क्योंकि ये एक अम्ब्रेला टर्म है, इसके अंदर सारे दूसरे एक्टिविटीज़ आते हैं, राइट। तो इसके अलावा दोस्तों आपको यदि स्मूथली रन करना है किसी ऑर्गेनाइजेशन को, इसके लिए आपको कम्युनिकेशन प्रॉपर होना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों आपकी डिसीजन मेकिंग सही होना चाहिए, you need to have a decision making, proper decision making power. आपके पास लीडरशिप होना चाहिए, you need to have a leadership. किसी ऑर्गेनाइजेशन को स्मूथली रन के लिए करने के लिए दोस्तों communication, decision making, leadership, problem solving, all these, all these thing you should have. So this is the point. Now let's come to the question number 7. Question number 7 में आपसे पूछा जा रहा है कि PLANNING का कौन सा स्टेप है जिसको आप प्रोसेस कर सकते हैं, top most and applicable plan would be implemented. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। सो uh, ये सवाल में पूछा जा रहा है कि किस किस स्टेप पे, PLANNING के किस स्टेप पे, ठीक है, at what step of planning can be processed with the top most and applicable plan will be implemented. So now tell the answer of this question. Very good question it is. So let me explain this uh, question using example. Best example I am giving you. The first option. Okay, देखिए पहला ऑप्शन आपसे पूछा जा रहा है uh, यहाँ पे कि सेटिंग ऑफ ऑब्जेक्टिव, राइट।
Uh, at, at what step of the at what step okay the first step is the setting of objective. दोस्तों Planning Process का सबसे पहला स्टेप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि आप गोल को डिफाइन करते हैं जो कि आप अचीव करना चाह रहे हैं, डेवलपिंग प्रीमाइसेस। तो प्रीमाइसेस के अंदर आप एजम्पशंस को आइडेंटिफाई करते हैं। You what you do, you identify the assumptions, okay, and constraint. आप एजम्पशन को आइडेंटिफाई करेंगे, आप कंस्ट्रेंट को आइडेंटिफाई करेंगे, that will affect your plan. तीसरा है हमारा evaluating alternative course of action. इसके अंदर क्या होता है कि ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है। What you do, you brainstorm. आप ब्रेन स्टॉर्म करते हैं अलग अलग तरीका गोल को अचीव करने के लिए। You have a goal and you have to achieve them, you you brainstorm different way to achieve your goal, ठीक है। तो आप जो है इवेल्युएट करेंगे प्रत्येक अल्टरनेटिव को और जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होने का चांस है उसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर दोस्तों नेक्स्ट आता है हमारा फॉर्मुलेटिंग सपोर्टिंग प्लान, यानी आप जो है डिटेल प्लान बनाते हैं कैसे आप अपने चूजन अल्टरनेटिव को इंप्लीमेंट करेंगे, फिर प्लान को इंप्लीमेंट करेंगे, फिर मॉनिटरिंग करेंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से बात करें, जो टॉप मोस्ट और एप्लीकेबल प्लान है, ठीक है, वो है evaluating alternative course of action, right. What you do, evaluate the alternative course of action. So basically ऐसा इसलिए क्योंकि ये वो स्टेप होता है जहाँ पे आप उस प्लान को सेलेक्ट करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा चांस है सक्सेसफुल होने का, ठीक है। तो आप उस प्लान को सेलेक्ट करेंगे जो सबसे ज़्यादा चांस है सक्सेसफुल होने का। तो जब आपने प्लान को सेलेक्ट कर लिया तब आप जाएंगे नेक्स्ट स्टेप पे जो कि है सपोर्टिंग प्लान को फॉर्मुलेट करना, राइट। तो दोस्तों बाकी ऑप्शन नहीं करेक्ट है क्योंकि ये सभी स्टेप Planning Process में है ही नहीं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Let's come to the next question that we have. So friends, uh, next question में आपसे पूछा जा रहा है in which phase of the organization. Okay, this is also very good question. Let me explain each, each and every example to it. So question is in which, uh, in which phase of the organization of the planning process two side of a coin of each alternative are, are examined. यानी दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा स्टेप है, ठीक है, Planning Process का जहाँ पे एक सिक्के के दो साइज। यहाँ पे ऑप्शन को जरा देखते हैं। Let's see the option. The first option is, uh, setting up objective. Okay, देखिए यहाँ पे सही जवाब इसका मैं आपको बताऊं, सही जवाब है in evaluating alternative course of action. Basically क्या होता है कि ये जो स्टेप है Planning Process का जहाँ पे two side of a coin of each alternative are examine, इसका मतलब ये हुआ कि आपको कंसिडर करना पड़ेगा प्रोज को भी, you need to consider the pros also, you need to consider the cons also of each alternative. प्रत्येक अल्टरनेटिव का आपको प्रोज देखना पड़ेगा, कॉन्स देखना पड़ेगा, राइट। इससे पहले कि आप उसे सेलेक्ट करें जो कि ज़्यादा सक्सेसफुल होने के चांस है। दूसरे ऑप्शन करेक्ट नहीं है क्योंकि दोस्तों ये इवेल्युएट नहीं कर रहे हैं प्रोज और कॉन्स को, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों सक्सेस का लाइवलीहुड, लाइकलीहुड होना, अल्टरनेटिव का कॉस्ट क्या है, टाइम कमिटमेंट क्या है, ये सभी चीज़ और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि रिक्वायर होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, Planning किसे कहा जाता है? देखिए Planning जो है लास्ट फंक्शन नहीं है मैनेजर का, तो ये जो ऑप्शन कर रहा है कि लास्ट फंक्शन है, this is wrong, ठीक है, ना ही ये फर्स्ट फंक्शन है, राइट। तो Planning एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो कि मैनेजमेंट प्रोसेस के थ्रू आता है। मैनेजर्स जो होते हैं वो कॉन्स्टेंटली प्लान करते हैं, गोल सेटिंग से, ऑब्जेक्टिव से लेकर स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स बनाना, ठीक है। तो दोस्तों इसीलिए कहा जाता है कि neither it is first function nor it is a first second function. तो option number D is correct, none of the option is correct. समझ में आया दोस्तों? चलिए आगे देखते हैं। Thinking about the, this is also very very good question, let me explain it, ठीक है। Thinking about the future outcome is known as, यानी दोस्तों आप यदि फ्यूचर के आउटकम के बारे में सोच रहे हैं तो उसे क्या कहते हैं? So please tell the answer of this question, very nice question it is. So thinking about um, uh, about the future output is also known as, option A is setting uh, planning premises, option B is making derivative plan, option C is making policy. देखिए थिंकिंग ऑफ फ्यूचर का मतलब ये नहीं हुआ कि planning, planning एक स्पेसिफिक प्रोसेस है जिसके अंदर गोल सेट करना, स्ट्रेटजी डेवलप करना, रिसोर्सेज एलोकेट करना आता है। तो फ्यूचर के बारे में सोचना एक ब्रॉडर कंसेप्ट है जिसके अंदर सारा तरीका आता है जो कि हम फ्यूचर में एंटिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ जो ऑप्शन दिया हुआ है setting planning premise, making derivative plan, making policy, ये सभी गलत है क्योंकि दोस्तों ये सभी planning के स्टेप्स हैं, right. So setting planning premise, making derivative, all are the part of the planning process, but they are not same as thinking for the future, right. So option number D is correct. दोस्तों आगे देखते हैं, looking, looking at the following sentence can you identify which is an opportunity, यानी आप इस सेंटेंस को देखिए, आप बताइए कि कौन सा अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों सही जवाब है इसका कि न्यू मार्केट ओपनड अप, तो नया मार्केट ओपन करेगा तो ऑब्वियस सी बात ये क्या है, हमारा अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि कौन सा थ्रेट है। ऑप्शन को देखिए, new market opened up, poor staff training, negative publicity, expansion of business to overseas. दोस्तों सही जवाब है नेगेटिव पब्लिसिटी। ये जो नेगेटिव पब्लिसिटी है ये थ्रेट है, right, this is a threat. Next question देखते हैं। So question number 13 we have is the combined plan, जिसके अंदर आप ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, टाइम ऑफ एक्शन फाइंड करते हैं और रिसोर्स का अलाउंस फाइंड करते हैं, इसे क्या कहते हैं? पॉलिसी, प्रोसीड्योर, स्ट्रेटजी, प्रोग्राम। दोस्तों सही जवाब है इसका strategy, this is called strategy. मतलब एक कंबाइंड प्लान होता है जिसके अंदर आप ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, टाइम ऑफ एक्शन फाइंड करते हैं, अलाउंस ऑफ रिसोर्स एक्सपांड करते हैं, this is called strategy. Okay, option number C is correct. Next question है एक प्लान जिसके अंदर आ, कुछ प्रोसीड्योर्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है programme, strategy, budget, all of the option are correct. बताइए जिस प्लान के अंदर कुछ प्रोसीड्योर्स होते हैं, रूल्स होते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? उसे प्रोग्राम कहा जाता है। Okay, so option number A is correct. The plan that involve some procedures and rule is known as programme. Option number A is correct. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So next question we have कि जो रेजिमेंट वे होता है जिसमें कोर को एग्जीक्यूट किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? स्ट्रेटजी, प्रोसीड्योर, मेथड या पॉलिसी। तो this is called method. So friends, uh, don't let this opportunity pass you by. Course prices are going up tomorrow. Don't wait any longer to enroll. Enroll now and start learning today. Take help of this Friday to end program. Hopefully you enjoyed this session. Similarly, इसी प्रकार से दोस्तों मैं आपको डेली बेसिस पे MCQs करवा रहा हूँ। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करते हैं, इस वीडियो को और शेयर करें और लोगों के साथ। चैनल को subscribe कर लें, ताकि हिट बेल जो आपका बेल आइकन है उसे हिट करें ताकि आपको इसका इंस्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। यदि आपको कोई भी जानकारी चाहिए CAIIB से रिलेटेड इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। और फिर दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग।